हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले हैं ओनली Aadhar card की मदद से आप अपना UAN number किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं ओनली घर बैठे।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
दोस्तों सबसे पहले आपको epfo साइट ओपन कर लेना है। epfo आपको टाइप कर देना है, epfo, उसके बाद में इसको सर्च कर देना है। ये कुछ लोडिंग लेता है तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल जाता है। तो उसके बाद में आप देखोगे तो आपको यहाँ नज़र आएगा, नीचे मैं आपको दिखा देता हूँ। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, ये वाले ऑप्शन, ये वाले ऑप्शन। तो इस ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऑफिशियल साइट खुल जाता है epfo का। और दोस्तों आज हम ये वीडियो इम्पोर्टेंट होने वाली है, हम आपको ओनली Aadhar card से UAN number activate करना सिखाएंगे किस प्रकार से। अगर आपके पास UAN number नहीं है, pf नंबर नहीं है, तो दोस्तों आप अपना UAN number किस प्रकार से Activate कर सकते हैं। ओनली आपके पास Aadhar card होना चाहिए और आपके पास एक मोबाइल होना चाहिए जिसकी मदद से आप उसको Activate करोगे। और दोस्तों हम इसमें वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाले हैं। ओनली आपको Aadhar card की मदद से कैसे UAN number प्राप्त करना है। बस आपका Aadhar card लगेगा और आपको एक स्मार्टफोन होना चाहिए हाथ में, जिसकी मदद से आप अपना UAN number को Activate कर सकते हो और अपना UAN number प्राप्त कर सकते हो। आपको कहीं कंपनी का चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी कंपनी में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं पूरा, और मैं आपको बता देता हूँ एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड जो आपको दिखाया था मैंने, इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये कुछ इस प्रकार से खुल जाता है। थोड़ा लोडिंग लेता है दोस्तों, मैं सारा आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ, आप आराम से थोड़ा टाइम लेके आराम आराम से करिए। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो बॉक्स आ रहा है इसको आप बैनर सा, इसको आप यहाँ से हटा दोगे। यहाँ पर एक क्रॉस का निशान होता है, उससे आप इसको हटा दोगे। यहाँ पर इस क्रॉस से आप उसको हटा दोगे। तो जैसे मैं इस पर दबाता हूँ तो यह हट जाता है। अब मैं आपको इसको जूम करके थोड़ा दिखा देता हूँ। ये एक ऑफिशियल साइट खुल चुका है पूरा। मैं इसको जूम करता हूँ तो ये कुछ इस प्रकार से खुल जाता है। तो आपको यहाँ पर मैं बता देता हूँ, आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा KYC update member, मैं आपको दिखा भी देता हूँ ये वाला ऑप्शन। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से ये खुल जाता है। थोड़ा समय लेगा दोस्तों, ये कुछ इस प्रकार से आपके सामने खुल जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ, जो आपके पास चीज़ नहीं है UAN number और पासवर्ड, तो आपको ये जो UAN number मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें इस चीज़ की मांग होती है UAN number, जो इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, और ये पासवर्ड। अब ये भी हमको कहाँ से मिलेगा, दोनों इसी को प्राप्त करने के लिए हमको ओनली Aadhar card की ज़रूरत होगी। तो हम इसको पूरा प्रोसेस आपको करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही हम इसको नीचे करते हैं, इस प्रकार से ऊपर खींचेंगे तो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा ये एक्टिवेट ऑप्शन। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये, ये वाला ऑप्शन।
Activate यूएन इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल जाता है। अब मैं आपको बता देता हूँ, इस ऑप्शन को आपको डेस्कटॉप मोड में और कर लेना। अब आप बोलोगे डेस्कटॉप मोड में कैसे करना है, तो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा ऊपर कोने में थ्री डॉट में आपको दिखा भी देता हूँ। इस प्रकार से आपको ये नज़र आ रहा होगा। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से ये खुल जाता है। आपको यहाँ नज़र आएगा डेस्कटॉप साइट मोड में, आपको दिखा भी देता हूँ। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपका मोबाइल एक कंप्यूटर की स्क्रीन के तरिया काम करेगा। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब देखो दोस्तों, यह हमारा मोबाइल एक कंप्यूटर की स्क्रीन के तरिया काम कर रहा है कर रहा है। अब हमको यह जूम करके मैं आपको इसको दिखा देता हूँ आपको किस प्रकार से अपना UAN number प्राप्त करना है। आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा तीन ऑप्शन से आप अपना UAN number प्राप्त कर सकते हो। पहली बात तो आपके पास UAN number होना चाहिए। अगर आपके पास UAN number ही नहीं है तो आपको यही तो प्राप्त करना है। तो आप UAN के नंबर की मदद से Activate कर सकते हो। ओनली मैं Activate की बोल रहा हूँ। आप एंटर मेंबर आईडी से भी उसको Activate कर सकते हो, आधार से भी आप उसको Activate कर सकते हो और पैन से भी उसको Activate कर सकते हो। इधर आप देखोगे तो आपको सारे ऑप्शन इधर नज़र आ जाएंगे। मैं आपको दिखा भी देता हूँ ये वाले ऑप्शन, ये वाले, ये वाले ऑप्शन, ये तीनों ऑप्शन है इधर दे रखा है। तो हमको, हमारे पास तो UAN number जिसको यूनिवर्सल अकाउंट नंबर बोलते हैं वो तो है ही नहीं, तो हमको कैसे प्राप्त करना है? तो हमको तो ये प्राप्त करना है ओनली Aadhar card की मदद से हम इसको प्राप्त करेंगे। तो हमारे पास Aadhar card तो है, ये वाला Aadhar card हमारे पास है, तो हम इसकी मदद से इस ऑप्शन के अंदर आपको क्या डालना है, आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा एक UAN number लिख रहा है, इसमें एक ब्लैक सा डॉट दिख रहा होगा, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इस प्रकार से आपको ब्लैक डॉट दिख रहा है। अब इस ब्लैक डॉट को हम इधर नीचे इसको खींच लेंगे। कैसे खींचना है, हम ये Aadhar card जो ऑप्शन आपको नजर आ रहा है इस पे ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो जो ये आपको UAN के पास ब्लैक डॉट दिख रहा है ये आपके Aadhar card में आ जाएगा। इस प्रकार से देखो आपको नज़र आ रहा होगा, मैं एकदम लाइव करके आपको यह दिखा रहा हूँ। अब मैं आपको इसका पूरा प्रोसेस करके दिखा देता हूँ। आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा UAN प्राप्त करने के लिए आपको Aadhar card की ज़रूरत होगी, तो आपके पास Aadhar card होना ज़रूरी है। अब मैं आपको बता देता हूँ, जो ये आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है Aadhar card का, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाला ऑप्शन ब्लैंक, ये ब्लैंक है। इसके अंदर आपको Aadhar card के अंदर जो एक नंबर होता है बारह डिजिट का, वह आपको इसमें डाल देना है। Aadhar card का जो बारह डिजिट का नंबर आपको दिख रहा होगा, आप देखोगे नज़र आ जाएगा, है ना, तो उसको आपको इसमें डाल देना है। और उसके बाद में आपको जो नाम है Aadhar card के ऊपर जो भी कैंडिडेट है उसका नाम इस ऑप्शन में आपको डाल देना है। मैं आपको दिखा देता हूँ इस ऑप्शन के अंदर। उसके बाद में आपको जो डेट ऑफ बर्थ होता है, जन्म तिथि होती है, उसको आपको यहाँ पर डाल देना है इस ऑप्शन में।
दिन की जगह दिन, महीने की जगह महीना और ईयर की जगह ईयर, मतलब कि साल की जगह साल आपको डाल देना है। उसके बाद में आपको मोबाइल नंबर भी इधर डाल देना है। अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो आप उसको इस ऑप्शन में डाल सकते हो। अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन मैं आपको बता देता हूं, आपको जिस पे स्टार ये रेड कलर का आपको दिख रहा होगा, आपको यह डालना अनिवार्य है। उसके बाद में आपको यहाँ पर कैप्चा नज़र आएगा, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इस कैप्चा को आपको इस ऑप्शन में डाल देना है, ये वाला ऑप्शन ब्लैंक आपको दिख रहा होगा। उसके बाद में आपको गेट ऑथराइजेशन पिन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको जो मोबाइल नंबर आपने इसमें अभी डाला था, मैं आपको बता देता हूँ, इस ऑप्शन का आपने मोबाइल नंबर जो डाला था वह उसके ऊपर एक ओटीपी आपको प्राप्त हो जाएगा। तो मैं आपको ये सारा कुछ डाल के सारा प्रोसेस करके दिखा देता हूँ। मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें मैंने पूरा पर्टिकुलर अपना डाल दिया है। अब इधर आपके सामने मैं निजी पहचान है, इसमें कुछ छुपा दिया है, मैंने सारा प्रोसेस डाल दिया, मैंने कैप्चा भी इधर डाल दिया, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कैप्चा भी मैंने इस प्रकार से डाल दिया है। अब मेरे को ओनली गेट ऑथराइजेशन पिन पर क्लिक करना है। तो ये सारा आपके सामने एक जो मोबाइल नंबर आपने डाला था उसके ऊपर एक मैसेज आएगा, उसको आपको कहाँ डालना है वह भी मैं आपको बता। सबसे पहले आपको ये जो I agree option दिख रहा है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। मैंने चौकोर करके आपको दिखा दिया रेड कलर से, आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा, आपको यह I agree पर क्लिक कर देना है। जैसे आप I agree पर क्लिक करोगे उसके बाद जो आपके मोबाइल नंबर आपने फिलिप किया था उसके ऊपर एक ओटीपी आपको प्राप्त हुआ होगा। उस ओटीपी को कुछ इस प्रकार से आपके पास वह आएगा, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये फोर डिजिट आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा, लेकिन इस फोर डिजिट के अलावा एक फोर डिजिट और आता है, मतलब कि फोर डिजिट एक, फोर डिजिट एक, तो दो फोर डिजिट आते हैं। उसका एक फोर डिजिट आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, दूसरा जो फोर डिजिट आपके पास है उस फोर डिजिट को आपको यहाँ पर डाल देना। यहाँ पर एक ब्लैंक जगह आपको दिखेगा एकदम, तो इस जगह पर आपको उस वह डाल देना। उसके बाद में आपको जो validate OTP and activate UNA पर आपको क्लिक कर देना, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे ओटीपी डालने के बाद, तो दोस्तों आपके जो मोबाइल नंबर आपने दिया था उसके ऊपर एक UAN number आपको प्राप्त हो जाएगा और ओटीपी जैसे आप डाल दोगे तो UAN number प्राप्त हो जाएगा और साथ में पासवर्ड जो होता है वह पासवर्ड भी आपको प्राप्त हो जाएगा। यह दोनों बारह डिजिट का होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना UAN number प्राप्त कर सकते हो ओनली अपने घर बैठे आराम से। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।